दिन के उजाले में और रात के अंधेरे में हर अपराध पर है हमारी कड़ी नजर। जुर्म के हर खबर से कराएंगे आपको रूबरू।
पुलिस स्टेशन द्वारका दक्षिण, द्वारका उत्तर और एएटीटीएस की जॉइंट टीम ने घर के बाहर सो रहे एक बुजुर्ग की गोली मारकर हत्या करने के बाद जूमैटो rider से लूटपाट करने वाले तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। मामूली झगड़े के दौरान अपने बुजुर्ग रिश्तेदार को गोली मारकर फरार बदमाशों ने गन पॉइंट पर जूमैटो rider के साथ भी लूटपाट की थी। मर्डर और गन प्वाइंट पर डकैती जैसे जघन्य और सनसनीखेज वारदातों को अंजाम देने वाले बदमाश अब पुलिस की गिरफ्त में हैं। दिनांक 27 जुलाई को पुलिस स्टेशन द्वारका साउथ में घर के बाहर सो रहे एक बुजुर्ग की गोली मारकर हत्या के संबंध में एक पीसीआर कॉल प्राप्त हुई थी। मामले की गंभीरता को देखते हुए द्वारका साउथ थाने के एसएचओ इंस्पेक्टर राकेश डडवाल तुरंत वारदात स्थल पर पहुंचे और मामले की जांच की शुरू की। पुलिस जांच में मृतक की पहचान तिरसठ वर्षीय अजीत सिंह निवासी ए-2, हरिजन बस्ती, पालम एक्सटेंशन, रामफल चौक, सेक्टर-7 द्वारका के रूप में हुई थी और हत्या मृतक के माथे पर प्वाइंट ब्लैंक रेंज बुलेट से फायर करके की गई थी। मृतक के बड़े बेटे विनोद कुमार के बयान पर एफआईआर संख्या तीन सौ बावन बटा इक्कीस अंडर सेक्शन तीन सौ दो बटा चौंतीस दो हजार पाँच सौ सत्ताईस के तहत आर्म्स एक्ट और हत्या का मामला दर्ज किया गया। शिकायतकर्ता विनोद कुमार ने अपनी शिकायत में बताया कि उसके घर का निर्माण कार्य चल रहा है। इस दौरान सीमेंट के कुछ छींटे उसके चाचा किशन सिंह के मकान पर पड़ गया। इस बात को लेकर किशन सिंह और उसके दोनों बेटे सोमवार को दिन भर झगड़ा करते रहे। उसके चाचा राजबीर के बड़े बेटे ने जान से मारने की धमकी दी। दिनांक 27 जुलाई की सुबह साढ़े पाँच उसने देखा कि घर के बाहर सो रहे पिता के सिर से खून बह रहा है और उनके पिता के माथे पर गोली लगी है। उसे शक था कि राजबीर और उसका दोस्त उसके पिता की हत्या में शामिल हैं। पुलिस को इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि 26 जुलाई की दोपहर में मृतक के परिवार और उसके छोटे भाई कृष्ण के परिवार के बीच छोटी सी बात पर झगड़ा हुआ था, जिसमें राजबीर पुत्र कृष्ण ने मृतक के परिवार को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी थी। दोनों परिवार एक दूसरे के सामने रह रहे हैं। सस्पेक्ट के घर की तलाशी ली, लेकिन राजबीर अपने घर से नदारद मिला। राजवीर के परिवार के अन्य सदस्यों को पूछताछ के लिए थाने ले जाया गया। परिवार के सदस्यों से सख्ती से पूछताछ की गई तो पता चला कि सस्पेक्ट राजवीर और उसके दोस्त अभिषेक उर्फ मोनू को एक साथ गांव पालम में देखा गया था और वारदात के बाद से ही सस्पेक्ट राजवीर का मोबाइल बंद आ रहा था। तुरंत एसीपी द्वारका सुनील कुमार की सुपरविजन में तीन टीमों का गठन किया गया।
राकेश डडवाल एसएचओ द्वारका दक्षिण के नेतृत्व में SI Mukesh SI Mukesh आ Dwarka court, SI Manmohan, SI Bikramjeet, head constable Parveen, head constable Navdeep, constable Pankaj और कांस्टेबल नितेश की एक टीम बनाई गई। दूसरी टीम विजेंद्र एसएचओ द्वारका नॉर्थ के नेतृत्व में एसआई सतीश यादव और हेड कांस्टेबल राजूराम की बनाई गई। एएटीएस इंस्पेक्टर कमलेश कुमार के नेतृत्व में तीसरी टीम बनाई, जिसमें C Vikas Yadav, head constable Jagat और हेड कांस्टेबल दिनेश को शामिल किया गया। टेक्निकल सर्वेलेंस से राजवीर पर नजर रखी जाने लगी। राजवीर की mobile location Galaxy Royal Hotel Ramphal Chowk के पर दिखाई दे रही थी। इमीडिएटली एसआई विक्रमजीत और एएटीएस की टीम को रामफल चौक के आसपास तलाशी करने का निर्देश दिया गया। इस दौरान जांच में पता चला कि संदिग्ध राजवीर और उसके सहयोगी अभिषेक उर्फ मोनू ने देर शाम Galaxy Royale hotel में एक कमरा बुक किया था। एक शराब की दुकान पर लाल टोपी पहने राजवीर को अभिषेक और एक अन्य साथी के साथ देखा गया। राजवीर को संदेह हो चुका था कि पुलिस को उसके ठिकाने की जानकारी लग चुकी है, इसलिए आधी रात के समय बिना चेकआउट किए होटल से अपने साथियों सहित भाग निकला। 26-27 जुलाई की मध्यरात्रि को सेक्टर एक द्वारका के पास तीन लड़कों ने गन पॉइंट पर जूमेटो rider से Splendor Hero Honda motorcycle number DL एक दो एस एल नौ छह दो छह को लूट लिया था। टेक्निकल सर्वेलेंस और पीड़ित जूमेटो rider से मिले डिस्क्रिप्शन से तीनों सस्पेक्ट्स की पहचान राजवीर, अभिषेक और उनके अन्य एक साथी से मैच्ड हो रही था। टेक्निकल सर्वेलेंस की मदद से पुलिस को अहम जानकारी मिली कि वारदात वाले दिन राजवीर, अभिषेक उर्फ मोनू और उनका तीसरा साथी पार्क की ओर से आए और मृतक अजीत सिंह पर फायरिंग करने के बाद वापस पार्क की ओर भाग गए। वारदात वाले दिन राजवीर को लाल टोपी पहने देखा गया था। थाना द्वारका साउथ और एएटीएस की टीमें फरार क्रिमिनलों को पकड़ने के लिए नजफगढ़, बहादुरगढ़, गुड़गांव, पटौदी और सोनीपत आदि संदिग्ध ठिकानों पर दिन रात छापेमारी कर रही थी। साथ ही फरार क्रिमिनलों को सरेंडर करने के लिए रिलेटिव्स पर प्रेशर बनाया जा रहा था। दिनांक 28 जुलाई को पुलिस स्टेशन द्वारका दक्षिण, द्वारका उत्तर और एएटीटीएस की तीनों टीमों के जॉइंट मेहनत रंग लाई। आखिरकार फरार तीनों आरोपी पुलिस के हथे चढ़ ही गए। आरोपियों की पहचान 27 वर्षीय राजबीर उर्फ बांद्रा पुत्र किशन, 19 वर्षीय अभिषेक उर्फ मोनू पुत्र स्वरूप सिंह और 24 वर्षीय ललित उर्फ पीकू पुत्र मेहर सिंह के रूप में हुई। गिरफ्तार आरोपियों से हत्या में इस्तेमाल एक पिस्तौल, दो जिंदा कारतूस, एक एक लूटी गई मोटरसाइकिल नंबर डीएल एक दो एस एल नौ छह दो छह और मोबाइल फोन बरामद कर लिया गया। पहला आरोपी 27 वर्षीय राजबीर उर्फ बांदर का पुत्र कृष्ण निवासी ए सोलह, हरिजन बस्ती पालम एक्सटेंशन, सेक्टर सात, रामफल चौक द्वारका का रहने वाला है। यह पांचवी पास है। यह रामफल चौक के एक होटल में रिसेप्शनिस्ट के रूप में काम कर चुका है।
कोविड लॉकडाउन के बाद यह बेरोजगार हो गया और फिलहाल में इंदिरा गांधी अस्पताल द्वारका में सुरक्षा गार्ड के रूप में नौकरी कर रहा था। वारदात वाले दिन यह नौकरी पर एबसेंट पाया गया। इसका पिछला कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है। इसके पिता कृष्ण तोप की दुकान Ramphal Chowk पर सुरक्षा गार्ड है। दूसरा आरोपी 19 वर्षीय अभिषेक उर्फ मोनू पुत्र स्वरूप सिंह निवासी डब्ल्यू जेड अट्ठावन तीन पालम गांव दिल्ली का रहने वाला है। यह दसवीं कक्षा ड्रॉप आउट है। यह आरटीवी बस में हेल्पर का काम करता है। यह मध्यम वर्गीय परिवार से है। इसके पिता और भाई ड्राइवर के रूप में काम करते हैं। यह राजबीर का दोस्त है और उसके साथ शराब शराब आदि का नशा करता था। इसका भी पिछला कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं मिला। और तीसरा आरोपी 24 वर्षीय ललित उर्फ पीकू पुत्र मेहर सिंह निवासी गोयल डायरी का रहने वाला है। यह आठवीं पास है और पेट्रोल पंप सेक्टर आठ में हेल्पर के तौर पर काम करता है। यह मध्यमवर्गीय परिवार से ताल्लुक रखता है। इसके पिता ड्राइवर के पद पर कार्यरत हैं। यह राजबीर और अभिषेक उर्फ मोनू दोनों का दोस्त भी है। इसका भी पिछला कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं मिला। मर्डर और गन प्वाइंट पर डकैती जैसे जघन्य और सनसनीखेज दो मामलों को सुलझाने के लिए police station Dwarka south, Dwarka north और एएटीएस स्टाफ टीम की मेहनत काबिल तारीफ है। SANSANI of India network.
Crime कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहें हर पल चौकस। और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए SANSANI of India YouTube channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूलें।